Bekaboo. Shalin Bhanot, Eisha Singh दोनों ने मिलकर Bekaboo को रंगीन बनाने का पूरी तरीके से एक इरादा कर लिया है दोस्तों। जी हाँ, आज मुझे Eisha Singh का किरदार भी थोड़ा बहुत ठीक-ठाक लगा है। कहाँ किस जगह लगा है ये भी मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ कहाँ वो हमें इंप्रेस करती हैं, कहाँ वो हमें इंप्रेस नहीं करती हैं, ये भी बताऊंगा। लेकिन एज यूजुअल Shalin Bhanot आते हैं और पूरे सीन को खाकर, निगल कर, कच्चा चबाकर चले जाते हैं। दोस्तों Bekaboo धीरे-धीरे इतना इंटरेस्टिंग हो रहा है और इसके प्लॉट में जो ट्विस्ट एंड टर्न्स आ रहे हैं, मैं सच कहना चाहता हूं लिटरली मजा आ रहा है और इसकी टीआरपी को बढ़ना चाहिए ही चाहिए, ऐसा देख के इसको लगता है दोस्तों। चलिए दोस्तों फटाफट, तो नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। आ गया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज। चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करें। आप लोगों ने अगर मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया है, राहुल भोज 1515 मिलिए, वहां पर बातचीत करेंगे। अगर कोई सजेशन है, किसी तरीके के आपके विचार हैं जिस पर मैं वीडियो बना सकता हूं, तो डेफिनेटली यार you guys are most welcome over there. तो भाई आज हम सबसे पहले देखते हैं कि बेला की एंगेजमेंट हो रही है उस लालची लड़के के साथ जो कि एक्चुअल में बेला पर तो निगाहें कसे हुए है, लेकिन उसकी जो निगाहें हैं चील जैसी, वो है दोस्तों बेला के ही, जिस, जिसको बेला अपना, अ, you know पिताजी समान मानती हैं और, अ, जिस तरीके से वो उन्होंने एकदम दत्तक पुत्री बना रखा है मेयर साहब। देखा, मैंने आपको बताया था ना पिछले एपिसोड में कि ये मेयर की कुछ ना कुछ तो धांधलेबाजी होगी यामिनी के साथ। ये यामिनी और मेयर ने मिलकर कुछ कांड किया है, क्योंकि वो बात, मतलब अगर आप लोगों ने ईस्टर एग्स देखे होंगे ना दोस्तों, तो मैंने ऑलरेडी ये बात अपने पास्ट के रिव्यूज में ऑलरेडी बोल दिया था कि यार ये इतना बड़ा एक्टर है, क्योंकि मेयर वाला जो एक्टर है वो एक नामचीन सितारे हैं फिल्म इंडस्ट्री के, मतलब कि टेलीविजन फिल्म इंडस्ट्री के, टेक्निकली देखा जाए तो। अब उनको आप सिर्फ मेयर जैसे एक चोमू कैरेक्टर के लिए तो नहीं रख सकते, उसके पीछे की एक बैक स्टोरी बनेगी। और मैं तो ये कहता हूं, मुझे ऐसा लगता है कि कल को राक्षसों के बीच में भी उनका इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा और मे भी हो सकता है कि क्या पता वो बड़े राक्षस हो जाए। ये भी हो सकता है ना, एकता कपूर जी पे विश्वास नहीं है, वो कुछ भी कर सकती हैं अपने सीरियल्स में। जहां पे नागिन देखो, तेजस्वी प्रकाश का नागिन अगर आपको याद होगा तो वो एकदम से ड्रॉप हो गई थी टीआरपी, लेकिन प्रतीक सहजपाल को बुलाकर ये करके वो करके उसकी टीआरपी उन्होंने हिट करा दी और आज वो जो है टीआरपी के मामले में Bekaboo से आगे है, राइट। तो यहां पर मुझे लग गया था कि कुछ तो है, मेयर का कुछ तो धांधलेबाजी होगी ही यामिनी के साथ। बट यहां पर हम देखते हैं कि Eisha की शादी है। भाई मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग, अ, मतलब बेला की शादी है, Eisha बहुत खूबसूरत लगती है, बहुत खूबसूरत लगती है और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मेरे रिव्यू सुनकर, क्योंकि ऑब्वियसली बात है Bekaboo पे तो मैं ही रिव्यू कर रहा हूं और नंबर वन पे हूं मैं इस वक्त, तो Eisha Singh जो है वो मतलब कि आ, मेरे वीडियो शायद उन्होंने ध्यान से सुनी है और वो इम्प्रूव कर रही है, मुझे अच्छा लगा। कुछ कुछ सीन्स जो आज Shalin Bhanot के साथ वो जो सीन्स थे, वो जो हंसी मजाक, वो मोबाइल फोन वाला सीन था, या फिर वो जो उनकी खास दोस्त मलिका है उसके साथ वो जो एक ट्रायोलॉजी, एक ट्राईपॉड बना हुआ था, it look so good and so authentic. मुझे ऐसा लगा कि बंदी ने थोड़ा न सिर्फ अपने मेकअप पे you know ज्यादा मेहनत करी है, बल्कि अपनी डायलॉग डिलीवरी पर मेहनत करी है। मैंने इसी बात के लिए उनको बोला था कि यार Eisha थोड़ा सा आप, आप सुंदर दिखती हो तो कम से कम कुछ उसका फायदा उठाओ यार, क्योंकि शालीन एक अलग लेवल का एक्टिंग कर रहा है, एकदम भयंकर फाड़ के रख दिया शालीन ने। वही Eisha थोड़ी सी दबी दबी लग रही थी, तो Eisha ने चेंज किया and I am very very much happy कि Eisha कर रही हैं अच्छा। लेकिन अगेन कुछ सीन्स में वो एकदम डल चली जाती है। वो एक मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि ठीक है उनका कैरेक्टर जो है ऐसा शाय शाय सा टिमिड कैरेक्टर है, बट that doesn't mean कि टिमिड सारे you know उनकी, क्योंकि उनकी डबिंग भी बेकार हो रही है। अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो वो डबिंग क्या मे भी हो सकता है वो डबिंग के चलते ऐसा हो रहा हो, डबिंग बेकार हो रही है एक्चुअल में, क्योंकि अगर आप लोगों ने देखा होगा कहीं कहीं जगह पे ना उनके मुंह हिल नहीं रहे और डायलॉग आ जा रहे हैं, समझ रहे हो आप? So if you are an actor तो आपको अगर एक्टिंग करनी है तो आपको बोलना तो चाहिए, बातचीत तो आपके लिप्स हिलेंगे तभी तो पता चलेगा कि वो करने क्या करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे टेक्निकल एस्पेक्ट को भी मैं कहना चाहता हूं कि प्लीज Bekaboo की टीम ये बात ध्यान से सुन लो, क्योंकि मैं बहुत ही ज्यादा ऑब्जर्व करके सारी चीजें बोल रहा हूं, ऐसी हवा में उड़ा के नहीं बोल रहा हूं, क्योंकि इसकी डबिंग की प्रॉब्लम हो रही है और वो डबिंग बैठी बैठी सी दबी दबी सी नजर आ रही है। या तो आप लोग बाद में जो करते हैं वो एक्टर का वो मूड नहीं रहता वैसा कि उसने उस वक्त क्या किया है काम, राइट? या तो फिर कुछ ऐसा हो सकता है कि आपको तुरंत एज it is उसको रिकॉर्ड करना चाहिए जैसा कि फिल्मों में होता है। बट मुझे लगता है कि टीवी सीरियल्स में इतना बजट नहीं होता है, तो इसलिए फिल्मों की तरह टेक्नोलॉजी नहीं इस्तेमाल हो सकती है। चलिए कोई बात नहीं, मुझे आज मलिका का काम बड़ा अच्छा लगा, बहुत फनी लगा, लेकिन मुझे ना उनके कैरेक्टर का ग्राफ जो है वो बिगड़ता हुआ नजर आया, क्योंकि ये वो मलिका है जो कि you know ये अपने जो राक्षस हैं Shalin Bhanot, उसके भाई के पीछे थी, एकदम प्यार कर रही थी, एकदम you know एकदम लवी डबी टाइप का रिलेशनशिप था। अचानक से वो मैस्मराइज हो गई है, पूरा चार्म जो है Ranav की तरह डाल दिया है। तो ऐसा कैसे हो सकता है? अगर आप एक से प्यार कर रहे हैं, कई सालों से रिलेशनशिप में है, तो आप तुरंत दूसरे लड़के के आते ही तुरंत ऐसे कैसे, मतलब अगर यही सेम जो है लड़के में भी होता, अगर कोई दूसरी लड़की उसको इस तरीके से अप्रोच करे तो इतनी जल्दी तो नहीं जा सकते ना। तो थोड़ा सा लेखकों ने उसमें अपना कैरेक्टर डेवलपमेंट में थोड़ा सा उनको करना चाहिए था। लेकिन ये अच्छी बात है कि Bekaboo जो है वो खट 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 इस तरीके से, जैसे कॉमिक बुक पलटते हैं हम लोग, वैसे ही ये चल रही है इसकी स्टोरी। तो मे भी हो सकता है इन्होंने इस वजह से शायद जो है पूरी इस टेक्निकल एस्पेक्ट को चेंज कर दिया हो, कुछ भी हो सकता है, राइट? ये एकता कपूर जी का शो है, everything and anything can happen. वो है ना everything any any everything एवरीवेयर ऑल एट वंस, वैसे ही सेम हिसाब किताब हो रहा है यहाँ पे, <laughs> राइट। कुछ भी हो रहा है लेकिन अच्छा लग रहा है। प्लस अभी यहाँ पर दोस्तों एक चीज जो मुझे ऐसा लग रही है वो है कि परी और राक्षस दोनों के बीच में जो है टकराव तो दिखाना ही चाहिए। मतलब शालीन को, Ranav को तो उसकी शक्तियां पता चल गई, लेकिन यहाँ पर Eisha को, Bela को कब पता चलेंगी ये शक्तियां, मैं वो चाहता हूं। और दोनों आपस में जब क्लैश करें ना भयंकर, तब आएगा मजा। और आज, आज बेसिकली कॉमेडी का तड़का ज्यादा मिला है और वो अच्छा करता है यार शालीन तो, भैया शालीन तो वो हॉरर सीन्स वो अच्छा कर रहे हैं, इसमें बीच में थोड़ी बहुत ओवर एक्टिंग भी आ रही है लेकिन वो भी अच्छी लग रही है हमें, ऑथेंटिक लग रही है। इसके साथ साथ Shalin Bhanot की कॉमेडी कितनी ज्यादा जबरदस्त है यार, I love it यार, I totally love it. Shalin Bhanot ने वो जो वो वाला सीन बनाया ना यार, वो बहुत अच्छा था, जिस तरीके से वो, अ, उसको गोदी में मतलब ऐसे हग करके रखा हुआ है, उन दोनों के बीच में नोकझोंक हो रही है। Shalin Bhanot का एस आर के साहब वाला लुक भी नजर आ रहा है, थोड़ा बहुत वो शाहरुख साहब को भी कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं, या वैसा है रोमांटिक, वो ऐसा कर लेते हैं तो अच्छा लग रहा है देख के। लेकिन ओवर एंड ऑल एक्चुअल में देखा जाए तो स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग हो रही है। अब वो डायमंड का क्या होगा, डायमंड बचता है या नहीं, यही सबसे बड़ा है। और अगर आप लोगों को याद होगा तो प्रथम, प्रथम को एक मोटिव मिल गया है कि उसके भाई की हत्या कैसे हुई, क्या हुई, मेयर का कैसा इन्वॉल्वमेंट था, यामिनी का क्या इन्वॉल्वमेंट था, और प्लस ये, ये कुछ ओपन एंडिंग छोड़ दी इन लोगों ने और हम लोगों को दिमाग लगाना है और इन लोगों को भी शायद वो प्लॉट में आगे घुसेड़ना है, जैसे कि राक्षस राज, वो जो इनके पिताजी लोग हैं जो तपस्या कर रहे थे असी अस्त्र को पाने के लिए, उनका क्या हुआ, वेयर is that, अ, असी अस्त्र, वो कहां पर है, राइट। और परिलोक में इस वक्त क्या हलचल है, हमने राक्षसों को तो देख लिया है, वो जमीन पे धरती पर इस तरीके से टाउनशिप बसा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, परिलोक में क्या हंगामा है इसका अलग चल रहा है। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा अंदर से फील आ रहा है, जैसे कि मेयर के टाइम पे आई थी, मुझे अंदर से ऐसे फील आ रही है कि अभी Bela जो मार खा रही है तो हो सकता है उसे बचाने के लिए कोई परी कूद पड़ेगी और नीचे आएगी। मुझे ऐसा लगता है या उसको उसकी शक्तियां वापस आ जाएंगी, याद आ जाएगा, समथिंग समथिंग लाइक that, ऐसा हो सकता है, राइट। तो यस, ओपन एंडिंग पे आज का एपिसोड छोड़ते हैं, बट हाँ, आ, अच्छी बात है कि Eisha Singh इंप्रूव कर रही हैं, ना सिर्फ अपने मेकअप पे ध्यान दे रही हैं बल्कि साथ ही साथ वो अपनी एक्टिंग पर भी ध्यान दे रही हैं और ये अच्छी बात है। बट, uh, अगेन कुछ कुछ जो सोलो इंडिविजुअल सीन्स हैं वो ऐसा गुम गुम सी खोई खोई सी लग रही है, तो वो you know, और प्लस उनको है ना शालीन के साथ और रिहर्सल करनी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, तभी केमिस्ट्री जो है निकल कर निखर कर आएगी, अदरवाइज नहीं हो पाएगा, right. So yes guys, what's your reaction on today's episode, मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में। और इसी तरीके की चटपटी अपडेट्स के लिए मैं हूं ना यार राहुल भोज, आपका अपना ऑनेस्ट, uh, you know reviewer, बताता रहूंगा आपको सारी चीजें। So keep on watching Telly Khazana और इंस्टाग्राम पे मुझसे मिलिए राहुल भोज 1515। Bye bye.